हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन बटन है उसको भी आप प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों बात करते हैं कि हम weight से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, तो किस तरीके से हमें weight को कम करना चाहिए और वो भी क्या चीज़ खा के हमें weight को बिल्कुल फिट करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये video कैसी लगी है और आपको कितना रिजल्ट मिला है इस video को देखने के बाद में और इसका आपको तरीका भी यूज करने के बाद में। तो दोस्तों घर के ही रसोई में हमारे बहुत सारे ऐसे मसाले भी होते हैं जिससे आप नेचुरली weight कम कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। और दोस्तों weight के साथ साथ में आप बहुत सारी बीमारियां भी ख़त्म कर सकते हैं, बस उसका तरीका आपको जानना है कि किस तरीके से हमें weight को ख़त्म करना है। तो दोस्तों ये रसोई में अक्सर सभी के पास में ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं, क्योंकि ऐसा भी नहीं कि हमारी रसोई में बहुत सारे मसाले ऐसे होते हैं जिससे बहुत ही आसानी से और बहुत ही स्पीड से आपका वज़न कम हो जाता है, क्योंकि बढ़ने के बजाय बहुत ही स्पीड से आपका वज़न कम होगा। तो अब हम बात करते हैं कि किस चीज़ से हमें वज़न को कम करना है, वो भी बहुत ही स्पीड से। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, कुछ समझ में भी आ रहा हो कि ये क्या चीज़ है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे लिया है सोंठ। सोंठ दोस्तों हम सभी बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, बहुत सारी चीज़ों में हमें यूज करते हैं सोंठ का, क्योंकि हमें अगर बायबादी हो जाती है तब भी हम सोंठ की फांकी लेते हैं। अगर पेट में कोई उल्टी सुल्टी चीज़ें कोई खाने से दिक्कत हो जाती है तो भी हम सोंठ का क्यों यूज करते हैं, क्योंकि सोंठ हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है, हमारी नसों का दर्द को दूर करती है, हमारी बाई बादी की चीज़ों को हटाती है। बॉडी के अंदर जैसे बादी की कोई चीज़ हम खा लेते हैं, ऐसी चीज़ें जो हमारी बॉडी के अंदर ये नुकसान करती है तो उसको ये तुरंत जाके ठीक करती है। अगर आपको कहीं पे दर्द है, कमर में दर्द है या घुटनों में दर्द है, उसके लिए भी सोंठ का हमें यूज करते हैं। और दोस्तों सर्दी जुकाम खांसी में भी हम सोंठ का यूज करते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम सोंठ का यूज करते हैं, क्योंकि ये बहुत सारी बीमारियों को ख़त्म कर देती है। और दोस्तों सबसे मेन है कि आपका वज़न बिल्कुल भी जो weight आपका बढ़ता है बिल्कुल भी नहीं बढ़ता इससे, और बहुत स्पीड से आपका weight को ये ख़त्म करती है। तो दोस्तों आप मैंने मैंने तो खुद ने खुद ट्राई किया है, तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। और जो मैं तरीका बता रही हूँ उस तरीके से अगर आप तरीका ट्राई करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ हमें एक गांठ ही लेनी है सोंठ की।
क्योंकि सोंठ आप सुबह सुबह खाली पेट वैसे भी लेंगे तो पूरा दिन आपकी पेट में गैस नहीं बनेगी, एसिडिटी नहीं होगी और बिल्कुल पेट भी हल्का लगेगा और आपका पेट भी बिल्कुल साफ रहेगा। क्योंकि दोस्तों ये जो हमारी पाचन क्रिया पाचन क्रिया होती है उसको मजबूत करती है। अगर हमारा खाने का डाइजेशन सिस्टम सही नहीं हो रह पाता है तभी हमारा weight बढ़ता है। तो हमारा खाने का सही सिस्टम सही रहता है तो हमारा weight बिल्कुल भी नहीं बढ़ता है। क्योंकि खाना अगर अच्छे से नहीं पच पाएगा तो weight आपका बढ़ जाएगा घटने के बदले। और आपका अगर पेट सही या साफ रहता है, बिल्कुल आपको एसिडिटी, गैस की किसी भी चीज़ की दिक्कत नहीं होती है तो आपका वज़न वैसे ही घट जाएगा। तो ये बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी बीमारियाँ होती हैं जिन बीमारियों को भी ये जड़ से ख़त्म कर देती है। क्योंकि दोस्तों पेट जैसी समस्या को तो ये बिल्कुल ख़त्म कर देती है। और जैसे हमारा बादी का शरीर बोलते हैं ना, वो भी अगर है तो उससे इससे भी आपको ख़त्म कर देता है ये भी। क्योंकि दोस्तों ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होती है हमारी बॉडी के लिए, हमारी हड्डियों को मजबूत करने के लिए, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए और पेट की जो भी समस्याएं हैं वो ख़त्म करने के लिए। क्योंकि हम बहुत सारी चीज़ों में सौंठ लेते हैं काम में। तो यहाँ पे मैंने लिए एक भगोनी, तो इसमें मैंने एक गिलास पानी का डाल दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक गिलास पानी का मैंने डाल दिया है। तो पानी को हमें कितना गर्म करना है वो भी हम बताएंगे कि कितना टाइम तक आपको इसको गर्म करना है। और दोस्तों सर्दियों में तो आपको सर्दी खांसी जुकाम से भी बचाएगी, आपका जो एक्स्ट्रा चर्बी है उसको भी जड़ से ख़त्म कर देगी। जैसे एक्स्ट्रा आपकी बॉडी में चर्बी बन जाती है, अगर आपको गैस की समस्या है, पेट नहीं साफ होता है, उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। अगर खाना अच्छे से नहीं पच पा रहा है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। एसिडिटी बनती है तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मैंने सौंठ को कूटा था उसको मैंने डाल दिया इसके अंदर। तो इस तरीके से हमें इसको उकालना है बहुत टाइम के लिए, चार से पाँच मिनट लग जाएंगे इसको उकालने में। तो इसी तरीके से देख सकते हैं मैंने इसको उकाल लिया है, अच्छे से ये गर्म होने लगा है जो हमारा पानी है। तो हम बताएंगे कि कितना ज़्यादा पानी को गर्म करना है, उकालना है। तो पानी हमारा गर्म होने लगा है। तो देख सकते हैं पाँच मिनट के लिए इसको हमें जितना ये बॉईल हो रहा है ना, उकल रहा है, उतना टाइम तक हमें बॉईल करना है इसको पाँच मिनट के लिए। तो इतना पकाना है हमें इसको।
तो पाँच मिनट हो चुकी हैं, देख सकते हैं इसको उकाल आते हुए, क्योंकि अगर ये आधा भी बच जाए तो कोई दिक्कत नहीं, गिलास अगर में थोड़ा कम भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि इसका हमें जो सोंठ का कस है वो बिल्कुल अच्छे से निकलना चाहिए इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने लिया है गिलास, तो इसमें मैंने छान लिया है। तो दोस्तों इस गिलास को दिन में आपको तीन बार पीना है। तो आप कंटिन्यू इसको तीन बार पियेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट आ जा मिल जाएगा कि किस तरीके से आपका बहुत ही स्पीड से weight भी कम हुआ है और साथ में आपको जो कमर में दर्द रहने की दिक्कत है, नसों में दर्द रहने की दिक्कत है और भी बहुत सारी बीमारियां हैं वो भी ख़त्म हो जाएगी। सिर्फ आपको तीन बार पीना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you.